उधर अयोध्या राम जन्मभूमि मामले से जुड़े एक अहम केस में सुप्रीम कोर्ट आज दोपहर दो बजे अपना फैसला सुनाएगा। सुप्रीम कोर्ट इस बात पर फैसला देगा कि मस्जिद में नमाज पढ़ना इस्लाम का आंतरिक हिस्सा है या नहीं। कोर्ट इस दौरान ये भी तय करेगा कि उन्नीस सौ चौरानवे के इस्माइल फारूकी के मुकदमे में दिए गए फैसले पर फिर से विचार करने की जरूरत है या नहीं। अगर जरूरत है तो कितने जजों की बेंच सुने। उन्नीस सौ चौरानवे में सुप्रीम कोर्ट की पीठ ने फैसला दिया था कि मस्जिद में नमाज पढ़ना इस्लाम को इंटीग्रल, इस्लाम का इंटीग्रल पार्ट नहीं है। इसके साथ ही राम जन्मभूमि में यथास्थिति बरकरार रखने का निर्देश भी दिया गया था ताकि हिंदू धर्म के लोग वहां पूजा कर सकें। अब बात, अब कोर्ट में इस बात पर विचार किया जाएगा कि क्या उन्नीस सौ चौरानवे वाले फैसले की समीक्षा की जरूरत है या नहीं। कोर्ट ने 20 जुलाई को फैसला सुरक्षित रखा था। आपको बता दें कि टाइटल सूट से पहले ये फैसला काफी बड़ा हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट की एडवांस सूची के मुताबिक ये फैसला लिस्ट में शामिल है। तो मस्जिद में नमाज पढ़ने से जुड़े फैसले पर आज कोर्ट फैसला देगी। उन्नीस सौ चौरानवे के फैसले पर पुनर्विचार पर भी निर्णय होगा। अयोध्या मामले से जुड़े एक अहम केस पर फैसला आएगा। और निजाम हमारे सहयोगी न्यूज रूम से हमारे साथ ज्यादा जानकारी लेकर जुड़े हैं। निजाम, आज दो बजे इस फैसले पर सभी की निगाहें हैं, कोर्ट क्या फैसला इस पर देता है, क्या कुछ और हाइलाइट्स रहेंगे इस मामले की?
बिल्कुल, जैसा कि लगातार सीजेआई जो दीपक मिश्रा हैं रिटायर होने वाले, उससे पहले कई उनसे जुड़े जिन्होंने जिस जिस मामले की उन्होंने सुनवाई की है उन मामले में फैसला लगातार जारी है। आज भी दो मामलों में फैसला आएगा। एक जो 497 आईपीसी की धारा 497 है एडल्ट्री का मामला, उसमें भी फैसला आएगा। और इसके साथ जो आज सबसे बड़ा फैसला जो हम कह सकते हैं कि अयोध्या विवाद, जो अयोध्या मामले से जुड़ा हुआ ही एक फैसला है, चूँकि उन्नीस सौ चौरानवे में जो अगर बात करें इस्माइल फारूकी के मामले में तीन दो के फैसले से संविधान पीठ ने जो एक फैसला दिया था उसके अनुसार कि जो मस्जिद है वो इस, जो नमाज पढ़ने का नमाज पढ़ने के लिए इस्लाम में अभिन्न अंग नहीं है, और उस पर ये फैसला दिया था तीन दो की व्यवस्था के जरिए।
जी। जी।
और ये भी कहा था कि जो नमाज है कहीं भी पढ़ी जा सकती है और इसके लिए जो अभिन्न हिस्सा इस्लाम का नहीं है मस्जिद। अब चूंकि ये मामला इसलिए उठा था कि 5 दिसंबर पिछली जब 5 दिसंबर दो हज़ार सत्रह के मामले जब सुनवाई कर रहा था सुप्रीम कोर्ट या अयोध्या मामले की, चूँकि आप देखिए कि 30 सितंबर 2010 को सुप्रीम जो इलाहाबाद हाईकोर्ट है उसने फैसला दिया था जो अयोध्या राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद जो केस है उस मामले में, और तीन अलग अलग हिस्सों में उस ज़मीन को बांटा था।
जी जी। जी।
उस पर फैसले पर बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इस पर रोक लगा दी थी 2011 में। लेकिन इसकी बड़ी बात ये थी कि जब इस पूरे पूरे प्रकरण पर सुनवाई जारी थी संविधान पीठ की ओर, तो एक सवाल खड़ा किया गया जो कि राजीव धवन की ओर से जो अधिवक्ता हैं एम सिद्दीकी के, उनकी ओर से कोर्ट में ये कहा गया कि चूंकि ये जो फैसला है पूर्व का जो फैसला है वो इस फैसले को प्रभावित करेगा, इसलिए पहले उस फैसले पे पुनर्विचार की जरूरत है।
जी।
इस पर जो प्रार्थना की गई थी उस पर फिर ये संविधान पीठ ने सुनवाई शुरू की और 20 जुलाई को इस पर फैसला सुरक्षित रखा। तो क्या ये इस्लाम का अभिन्न अंग है या नहीं है मस्जिद नमाज पढ़ने के लिए, इस पर पहले फैसला किया जाए और इस पर सुनवाई होने के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया था। और चूंकि आज इस पर यह फैसला आएगा, इसके बाद चूंकि अब देखिए कि इस वजह से, इस प्रकरण की वजह से जो अयोध्या मामले की सुनवाई है वो भी लगातार एक तरह से कहें आगे चल रही है, तो इस फैसले के बाद अयोध्या मामले की सुनवाई में एक गति आएगी।
जी।
तो ये फैसला एक महत्वपूर्ण भी है, दूसरी तरीके से भी महत्वपूर्ण है क्योंकि अभी आप उन्नीस सौ चौरानवे के बाद से जो लगातार एक विवाद रहा है, कोर्टों का अदालतों में भी लगातार उस पर क्वेश्चन किए जाते रहे हैं, तो आज ये फैसले पे पुनर्विचार किया जाए या नहीं, या आगे संविधान पीठ को वापस भेजा जाए या नहीं, इस पर यह फैसला आज।
बिल्कुल। बिल्कुल। और निजाम, क्या फैसला?